कर दोस्तों जैम आता दे हमारे बेबी कीजन चैनल पर आपका एक पर फिर से हार्दिक स्वागत बहुत गुत नंतन है और मैं आशा रानी आज आपके लिए बहुत ही जब्रदस्त गरेल उपाई लेकर आई हूं जो है दूद और चना जो कच्छे चने पाने में भीगो करके इसके फाइदे जानते हैं जो शुकर वाले भाई बेनों के लिए बहुत ही महित पूंढ़ और एक बहुत ही जब्रदस्त हूं बाई शुगर वाले बाई बैनों को देखिए अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया सब्सक्राइब किया अब जान लेते हैं से पहले क्या करना है रात को 15 ग्राम चने तो करके पानी में भीगो करके रखने यह देखी जो में पानी में भीगो करके रखे हुए और रात को एक गिलास दूद गरम करके रख दे ताकि जैसे इस उब उठे हम उसके मलाई उतार सके क्योंकि यह शुगर वाले भाई पहनों क और देखें ये चने हमने तोग करके रखें जो काफी फूल चुके हैं और जैसे इस उबह उठते हैं दूद को थोड़ा गुन-गुना कर लिखते हैं और इसकी फिर से मलाई उतारते हैं और देखें सुबह खाली पेट चने चपा चपा कर खाएं जो कच्चे चने भीगे हैं चपा चपा कर खाएं और उपर से दूद पीते रहें आप स्वाद से खाईए चने चपाईए और दूद पीजिए और सुगर के कारण सुगर वाले भाई बैन होते हैं जैसे उनको छोटा मोटा वाईलर हो जाता है तो दूद पीजिए करता है और सुगर के कारण अपसर कमजोरी आ जाती है तो उसे भी ठीक करता है हमारी ताकत बढ़ता है दूद चना और आखों की रोशनी भी कम हो जाती तो आंखों की रोजनी भी बढ़ाता है दूद चना और सुगर के कारण सांस फूलने की दिकत अक्सर हो जाती है यह उसे भी ठीक करता है और वजन कम करता है और हमारी ताकत बढ़ाता है जैसे शरीर में शेर करने की तो क्या खड़ा होने की भी हिम्मत नहीं होती तो यह हमार ताकत बढ़ाता है हमारे शरीर में एनर्जी देता है और देखिए पानी अधिक से अधिक पिए जितना भी हो सके और आप शुबर स्याम जरूर शैर करना जितनी भी हो सके शैर जरूर करना और हमारा चेनल आगे से आगे और हमारा चेनल सस्क्राइब जरूर करें और आगे से आगे शेयर करें और अगर हमारी वीडियो पसंद आयो तेसे लाइक जरूर करें कोमेंच करें सस्क्राइब जरूर करें जाए मातर दोस्तो